नमस्कार मैं अमरिंद्र तिवारी और अपने यूट्यूग चैनल पे आज इस शक्सियत से मैं मिलने जा रहा हूँ जिनकी बातों को आप तक पहुचा रहा हूँ ये भाजपा यूआ मुर्चा के जिला मंत्री हैं अमर्जीत जी सबसे पहले तो सर स्वागत है इस कारिकरम में आज जो की आज जो आयोजन था बिहार स्टेट चेंपियंशिप था बॉक्सिंग का और सर सबसे पहले तो आप ये बताईए कि यूआ फिड़ी जो है गेम की तर मतलब खेल के परती जुखा हो आ रहा है बिल्कुत सही आज के परेंस चार है कि हमारे बच्चे साथ पढ़ते के साथ साथ कुछ एक्स्टर तोर्पिक तो देश की परती जो जाग रुपता है कि हमारा बेटा देश के लिए कुछ करे ये भावना अभी बहुत आगी आई कर रहे हैं और देश के लिए निश्चित कौर पर ये गर्व की बात है अमर्जीत जी आप एक चीज़ बताइए कि पहले देखा जाए अगर विश्व के अनेक देशों में आप देखें तो भारत की आबादी काफी जादा है पर मेडल की संख्या यहां कम है तो क्या लगता पढ़ावा नहीं दिया जा रहा था तो वह हमारे देश के लोग आगे नहीं आए टालेंट बहुत है हमारे अनुड निश्चित तूर पर खेल के नाम रॉसन कर रहे है और हमारे सरकार ने वीगट चार साथ के अंदर में बहुत सारे मैडल हमारे प्लेयर ने लाएं है खेल मंतरचिए वो खुद एक खिलाड़ी हैं क्या कितना अंतर पड़ता है जब एक खिलाड़ी के पड़ते हैं और खिलारीओं की भावनाओं को अच्छी तरह की circular समझते हैं तो कितना असर पड़ता है इसका। और ये खेल हमारे बढ़ाबा दिया जा रहा है। वहां तक पहुशना चाहिए। लगेगा कि नहीं हमारे बच्चे भी खेल सकते हैं। आप भी काफी उनको मदद करें। तो इस बार के उलम्पिक में क्या चांसेस लगते हैं। और इस तोर पर ये ओलम्पिक जो आने वाली होगी हमारा भारत देश बहुत जादी संख्या में मेडल लाएं। ये हमारी सरकार की देन है, हमारे खेल मंतरी राठोर जी की देन है कि आज ये खिलारी लोग जो हैं। अचने लोग बढ़के आए हैं और खेल के परती उनमें साकारत्मक विचार आई है। मैं एक चीज और पूछना चाहूंगा आपसे कि जो अभी जो माहौल बना है देश में खेल के परती जो है युवापिढ़ी का बहुत ही ज्यादा लगाव हुआ है। कि उसमें अनुशाषन का क्या रोल है। अनुशासन किस तरह से उनको आगी ले जाने में मधदगार साबित होता है। बिल्कुर अनुशासन हर एक चीज में बहुत जलूरी है। जो आपको जिस चीज में रुचिये are उस जगत में जाईए उस जगत में लेकिन पढ़ाई जरूरी है यह नहीं कि है अगले दिन किसी और अतिती के साथ आपके सामने होंगे उपलब तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैभारत